दोस्तों नमस्कार अधार कार्ड जो है आप अपने घर बैठे ही मुवाल नमर लिंक कर सकते हैं अधार कार्ड में जी हो दोस्तों सरकार ने एक एनॉंस्मेंट जारी किया गया है जिसमें बताय गया है कि आप आप लोग जो है अधार सेंटर जाने की कोई अभी सकता नहीं अ अप लोग गर बेठे ही अधार में मौवालिण genome करा सकते हैं दूस्तों कि जैसा आप जानते हैं कि अधार में моя नमर लिंक कराने है यहाँ पर किलिक करेंगे और किलिक करने के बाद यह आपको डॉर स्टोप बेंकिंग का यह मतलब है जो भी आपके बैंक का जो जैसे पाइसा निकालना है बैंक से और कोई करेक्शन करवाना है तो वह आपके जो है बैंक वाला जो आदमी होता है वह आपके घर पे ही आ जा आएगी यानि कि जो भी उसका सर्विस होगा वो आ जाएगा आपके दौर पर ही तो चलिए हम यहाँ पर देखते हैं क्या प्रोसेस है अधार में मुवाल नमर लिंक करने का वह भी घर बेटे तो दोस्तों यहाँ पर देखिए यहाँ पर दिया गया है एक option यहाँ पर आपको नमर दिया गया है इस नमर पर कौल करके आप जो है जो भी आपके नजदी की पोस्ट आफिस होंगे वहाँ पर जो भी डाग से वहाँगे उनको आप बुला सकते हैं यह जो दो नमर दिया गया तो यहां पर क्या time रहेगा अधार में मौर लिंक करवाने का तो यहां पर देखे ऐ कस्टमर कạn-फिक Time तो यहां पर देखे सुबह 11 बजे से 8,00 चार बजे तक आप इन बीच में अधार में मौर लिंक करवा सकते हैं तो यह school time है तो आप यहां पर time भी आप इन टाइम के बीच यहाँ पर करवा सकते हैं उसके बाद क्या चार्ज लेगेगा यहाँ आपको बताता हूँ यहाँ पर देखिए आपको 20 रुपिया लगेगा अगर आप मुवाल में अगर आप अधार में मुवाल नमर लिंक कराते हैं तो उसके बाद आपको जीस्टी खुद से देना पड़ेगा अलग से जीस्टी आपको देना पड़ेगा जैसे कि एक किलोमेटर के नजदीक में आपका पोस्ट बैंक तो यह 20 रुपिया लगेगा और जो जीस्टी चार्ज होगा वह आपको आपको चालू होने बाला यानि कि अगस्त के एक तारीक को यह सर्विस चालू हो जाएगा तो यहां पर सिर्फ अपडेट दिया गया है कि आप जो है फर्स्ट अगस्त से यहां आप अपने अधार में मुवाल नमर को लिंक करवा सकते हैं वह भी डाक से बक्के द्वारा सभी व्य बनाने वाले हैं और अभी तक जो है अपडेट आया है अधार में मुवाल नमर लिंक करने का यह नई अपडेट आया है तो यहां पर आप देख सकते हैं तो आप लोग जो है एक अगस्त को बहुत ही असनीतर के पोस्ट ऑफिस में जाके भी खुद करा सकते हैं और नहीं त समय में अगर कोई भी अपडेट निकल के आता है अधार में मुवाल नमर लिंक से रिलेटर तो मैं आपको जरूर बताओंगा तब तक के लिए जहिन